हमारे बीच में सांसद Meenakshi Lekhi जी, जो आज जो पर्व मनाया गया है उस पर्व का मुख्य उद्देश्य क्या है, आइए हम जानकारी लेते हैं। मैडम, आज का इतना बढ़िया सुंदर पर्व मनाया गया है, इस पर्व का मुख्य उद्देश्य क्या है?
देखिए, उद्देश्य एक ही है और वो है गुरु गोबिंद सिंह जी के जो प्रकाश उत्सव का जो पर्व है, उनके प्रकाश से पूरा देश जो है वो जगमगाए, क्योंकि उनके जो विचार थे वो हर एक हिंदुस्तानी के घर तक पहुंचने चाहिए कि किस तरीके से उन्होंने धर्म की रक्षा, देश की रक्षा की। इतने बड़े कवि थे, इतने बड़े योद्धा और योगी, तो ऐसे व्यक्ति को हम उनका जो कद है और जो उनकी वाणी है वो हर घर तक पहुंचे, ताकि उनके प्रति और देश के प्रति सबके मन में जागरूकता है।
मैडम, ये आप नहीं मानते हैं कि गुरु गोविंद सिंह जी एक विश्वविख्यात एक महापुरुष कहा जाए और आज उनको एक सीमित दायरे में ही इकट्ठा कर दिया गया है?
वही सीमित दायरे की समाप्ति की मैं बात कर रही हूँ, क्योंकि वो सिर्फ सिखों के गुरु नहीं है और ना ही सिख हिंदुओं से अलग है, हम सब एक हैं। और हमारी ही, मतलब मेरे अपने पूर्वजों में कुछ प्राणी ऐसे रहे होंगे जो सिख हुए। मेरी अपनी दादी सिख थी, तो मैं तो बुआ मेरी सिखों में भी आई है, तो मैं तो अपने आप को अलग मानती नहीं। बचपन से आज तक सीसगंज गुरुद्वारे गई हूँ, तो मेरी माँ जो ब्राह्मण थी वो जपजी साहब का पाठ करती थी। तो ये जो गलत फहमियाँ पैदा की जा रही हैं, मैं उन गलत फहमियों के ख़िलाफ़ हूँ। और मुझे लगता है कि पूरा हिंदुस्तान, पूरा उन्होंने हर एक कुरीति को समाप्त करने की कोशिश की, जाति पर बहुत बड़ा काम किया, महिला शिक्षा पे बहुत बड़ा काम किया।
जाति पर बहुत बड़ा काम किया उन्होंने।
माई भागो के बारे में जो आज के फेमिनिस्ट हर तरीके की बात करते हैं, माई भागो के बारे में ज़रा जानकारी प्राप्त कीजिए तो पता चलेगा कि मार्शल ट्रेनिंग जो है वो औरतों की होती थी, औरतों किसी से कम नहीं थी, तलवार से लेकर घुड़सवारी तक औरतें करती थी। और गुरु जी की केवल सेवा नहीं, वो उनकी सैनिक शक्ति थी, जो कि जो उनके बॉडीगार्ड्स थे उनमें से एक माई भागो थी। तो ये इस देश का इतिहास है और उस इतिहास को कोई पहचानता नहीं, बात नहीं करते। और अंतिम समय पर माई भागो कर्नाटक जाके बिदर के पास कहीं कुटिया में रही और बाकी का उन्होंने अपना जीवन वहाँ बिताया। और ये एक योगिक संस्कृति जिसमें योग, गरिमा, भाषा ज्ञान सब कुछ सम्मिलित था, हम उसको क्यों संकुचित कर रहे हैं?
मैडम, आपका जो एक कन्यादान लेना देना उसके पे भी आपका एक फोकस रहता है और कन्याओं को बचाने का जो भ्रूण हत्या है उस पर भी आपका फोकस रहता है, आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं अपने सारे पंजाबी भाई बहनों से एक ही गुजारिश करती हूँ कि आज के समय में सबसे ज़्यादा कन्या भ्रूण हत्या अगर नंबर 1 पे कोई राज्य है तो वो पंजाब है। पंजाब को कुछ तो करना होगा। हमारी सभ्यता संस्कृति में तो माई भागो जैसी महिलाओं ने जन्म लिया है। हमने तो देवी को चंडी के रूप में भी पूजा है। अभी गुरुजी भी चंडी पाठ करते थे।
जी।
तो अगर हमने ये सब हमारी सभ्यता संस्कृति है, ऐसे समय में अपनी जन्मने वाली बेटी को क्यों जन्म से पहले मारते हैं? क्योंकि पता नहीं वो चंडी का रूप है, वो देवी का रूप है, वो खुद माई भागो की शक्ति हो सकती है, समाज को बदलने की क्षमता और देश की रक्षा में योगदान हो सकता है। तो इसलिए मेरा रहता है कि ये संदेश ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि मैं ऐसे परिवार और ऐसे सब लोगों को जानती हूँ और पली बड़ी हूँ जिनमें दहेज लेने देने की प्रथा ही नहीं है। जहाँ पंजाबियों के घरों में दहेज लेना और देना पाप समझा जाता था, आज वहाँ पे दहेज के लिए लड़की की कन्या भ्रूण हत्या की जा रही है। तो समाज की कुरीति तो हम ही लोगों को ठीक करनी होगी ना।
बहू तो सभी पसंद करते हैं, लेकिन घर के अंदर कन्या पैदा हो जाए तो मातम छा जाता है।
यही इसीलिए तो मैं बोल रही हूँ, क्योंकि आप दहेज जब तक ख़त्म नहीं करेंगे तब तक कन्या भ्रूण हत्या समाप्त नहीं होगी। दहेज लेना देना बंद करें, और जो दहेज ले तो आप समझ लीजिए कि वो लड़के इतने निकम्मे हैं कि बिकने के लिए बाजार में बैठे हैं क्या।
क्या संदेश देना चाहती हैं आप आम जनता को?
आम जनता को यही संदेश कि गुरुओं की वाणी पर, उनके दिखाए हुए रास्तों पर चलें। सिर्फ टर्बन बांधने से, कड़ा पहनने से, केश रखने से कोई सिख नहीं बन जाता। सिख धर्म का पालन करना है तो उनके दिखाए हुए रास्ते पर चलें, और जो भी उनके सिखाए हुए रास्ते पर चलता है, धर्म की, समाज की रक्षा सुरक्षा में भाग लेता है, मेरे लिए वही सरदार है।